नमस्ते किसान भाइयों, मैं विक्रम तोमर आपके अपने फसल समाधान चैनल में आपका स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, जैसा कि आप देख रहे हैं, यह आलू की कुपरी मोहन वैरायटी है, जो किसान भाइयों यह फिरोजाबाद क्षेत्र के रजावली गांव की है। किसान भाइयों, मैं इस खेत पर किसान भाइयों विजिट करने आया था, तो किसान भाइयों मैंने देखा कि ये आलू में रोग आ रहा है। जब से कोहरा हुआ है, जब से किसान भाइयों ये रोग आ रहा है लगभग सभी वैरायटियों में। आप भी अपने आलू की फसल को किसान भाइयों देख लें, क्या आपके आलू की फसल में नीचे की तरफ से धब्बे धब्बे बने हुए हैं या पत्तियां झुलस रही हैं। तो किसान भाइयों सावधान हो जाइए। अगर आपके खेत में ये रोग है तो आप जो किसान भाई अपनी भाषा में चुर्री नाम से इस रोग को बुलाते हैं किसान भाइयों, जैसे वैज्ञानिक भाषा में इसका नाम किसान भाइयों अगेती झुलसा है। जी हाँ किसान भाइयों, अगर खेत में ये आपकी बीमारी आ रही है तो इसका जल्दी से जल्दी आप उपाय कर सकते हैं, क्योंकि धीरे धीरे से ये पूरा खेत खराब हो जाता है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस रोग के क्या लक्षण हैं। इस रोग में पत्तियां की नीची परत पर काले काले धब्बे, अनगिनत धब्बे पड़ जाते हैं और ये साइड से धब्बे बनते हैं, तो ये अगेती झुलसा के लक्षण हो सकते हैं। तो आप इसकी रोकथाम कर सकते हैं, घबराने की कोई बात नहीं है। ज़्यादातर ये हाइब्रिड आलू की वैरायटियों में ये रोग आ रहा है, तो आप इसका समाधान कर सकते हैं। मैं दवा बताऊंगा दो तीन, तो उसे आप लगा के इस रोग पर कंट्रोल कर सकते हैं। किसान भाइयों, एक बार अपने खेत में जाकर पत्तियों की नीचे की साइड में ज़रूर देखें, क्योंकि नीचे की साइड से ये रोग चलता है, जिसे किसान भाई चुर्री बोलते हैं। ये धीरे धीरे सभी खेत में फैल जाता है, तो इसे फैलने से पहले इसे कंट्रोल करना बहुत ही ज़रूरी है। जैसा कि आप इस फोटो में देख रहे हैं, इसकी पत्तियों के नीचे की तरफ अनगिनत काले काले धब्बे हैं। ये धीरे धीरे बड़े हो जाते हैं और ये बड़े धब्बे का आकार ले लेते हैं और पूरी पत्तियां जलकर नीचे गिर जाती है। तो इसे रोकना बहुत ही ज़रूरी है। तो मैं ऐसी अच्छी दवाओं के नाम बताऊंगा जिसे आप इसे अपने खेत में इस्तेमाल करके इस रोग पर कंट्रोल पा सकते हैं। पहली दवा है सीजेंटा की रिवर्स। जी हाँ किसान भाइयों, यह नया टेक्निकल है, सिंजेंटा की नया नई दवा है। इसे आप अपने खेत में इस्तेमाल करके इस रोग पर कंट्रोल पा सकते हैं। दूसरा उपाय है वो सस्ता है किसान भाइयों। अच्छी भी अच्छी कंपनी की आप एम पैंतालीस ले लें, सात सौ ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। इसके साथ आपको बेल्डामाइसिन लेना है ढाई सौ ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से, और इसके साथ आपको मेटालेक्सिन लेनी है अच्छी कंपनी की। तो इसे लगाकर इस रोग पर पूरी तरह कंट्रोल कर सकते हैं। ये किसान भाइयों, अगर आप आपने ये दवा लगा दी तो ये वहीं से वहीं रोग रुक जाएगा किसान भाइयों। तो आप या तो सिंजेंटा की रिवर्स जो थोड़ी महंगी पड़ती है, या आप एम पैंतालीस बेल्डामाइसिन और इसके साथ मेटालेक्सिल जो 80 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप उसकी डोज लगा सकते हैं। इस रोग के लक्षण दिखने पर आप जो मैंने फंजीसाइड बताए हैं उनका प्रयोग कर सकते हैं। ये रोग वहीं से वहीं कंट्रोल हो जाएगा, आगे बढ़ेगा नहीं। जय हिंद, जय किसान।